प्रॉब्लम यह है कि अगर आप कर्नाटक के अंदर यह कह दीजिए कि एक ब्लैंकेट Reservation हम देते हैं, आप एक मुस्लिम परिवार में पैदा होने चाहिए, आप अमीर हैं, गरीब हैं, अगड़े हैं, पिछड़े हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप ओबीसी वर्ग के 27% में आरक्षण पाएंगे और ये इनकी सरकार अगर कर देती है, उसके खिलाफ अगर हम जाकर के बोलते हैं कि आप SC-ST OBC वर्ग का आरक्षण खाना चाहते हैं तो क्या गलत है? बंगाल के अंदर अगर इक्यानवे जातियों में से पिचासी जातियां ओबीसी वर्ग की एक धर्म विशेष की हैं, उसके खिलाफ अगर हम बोलते हैं तो क्या गलत है? अगर आंध्रा में आप पांच परसेंट देने का कोशिश करते हैं और सुप्रीम कोर्ट उसको रिजेक्ट कर देता है, उसके खिलाफ हम बोल रहे हैं तो क्या गलत है? और आपके प्रधानमंत्री बोल रहे थे जब उनने तो सबका साथ सबका विकास सोचा ही नहीं, उन्होंने तो कह दिया कि संसाधनों पर पहला हमारे देश में एक पर्टिकुलरली the Muslims का है। अगर हमने उसको कॉल आउट किया तो क्या गलत है? अब मैं आता हूं इनकी बाकी बात पर। क्यों नहीं किसी को समस्या होती, या सर यहां पे बैठे हैं और दलित कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्यों नहीं समस्या होती कि अगर जब जम्मू कश्मीर के अंदर आज से पहले धारा तीन सौ सत्तर हटने से पहले SC-ST OBC वर्ग को आरक्षण नहीं मिलता था, क्यों नहीं कोई डिबेट हुई? अगर एएमयू देश की पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी है, उसके अंदर Congress पार्टी ने SC-ST वर्ग ओबीसी वर्ग के आरक्षण को छीन लिया, क्यों नहीं डिबेट हुई? अगर जामिया के अंदर दो हज़ार ग्यारह में उनने छीन लिया तो क्यों नहीं डिबेट हुई? और मैं पूछना चाहता हूं, अभी भाटी जी बात कर रहे थे ओबीसी आयोग की, मैं आज क्वेश्चन पूछ रहा हूं आपके व्यूअर्स के सामने, अगर हिम्मत हो तो कोई भी इनका जवाब देकर के जाए। जब दो हज़ार सत्रह में देश के राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देने के लिए हमारी सरकार सदन के अंदर बिल लेकर के आई थी, तो आपने उसकी उसका क्यों विरोध किया था? Congress पार्टी उसके खिलाफ क्यों खड़ी थी?
अच्छा, मैं जवाब
आप लोगों ने जब पिछड़ों को कुछ आरक्षण मिलना था तो आप उसके खिलाफ खड़े हुए। अब मारिया जी, सबका साथ सबका विकास, हमारा तो सिंपल एजेंडा है, सबका साथ।
जवाब दे दूं मारिया जी, मारिया जवाब दे दूं।
क्योंकि हमने जब अब बात पूरी होने दीजिए, सबको जब हमने सिलेंडर दिए, हम नहीं पूछते कौन किस धर्म का है। हमने जब लोगों को घर दिए चार करोड़, हम नहीं पूछते कौन किसके घर का है।
तो ये पॉलिटिक्स ऑफ अपीजमेंट की बात कर रहे हैं बेसिकली, लेकिन लेकिन क्योंकि वो तो आप उनको अपना वोट बैंक भी मानते हैं,
जब गांव में बिजली पहुंचाते हैं, हम नहीं पूछते, हम सबको साथ लेकर के चल रहे हैं।
देखिए, सबसे पहले जो इन्होंने बात, जो इन्होंने पिछड़ा आयोग की बात करी, जो पिछड़ा आयोग कमीशन जो बनाया उसकी उसकी बात करी, उस कमीशन की जिसकी आप बात तक नहीं सुन रहे हैं।
माइनॉरिटीज को वोट बैंक मानते हैं और उसके बाद आप चर, चर्चा करते हैं Reservation की, तो वो किस Category में आएगा?
अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि उनसठ हज़ार भर्तियों में हाई उसने कमीशन ने रिपोर्ट दी कि आपके आपने धांधलियां की हैं, उनके ऊपर एक्शन होने चाहिए, ऑफिसर्स के ऊपर एक्शन होने चाहिए।
एक क्वेश्चन पूछा, नो आंसर। उसी कमीशन ने कर्नाटक में बोला है, सेम कमीशन कर्नाटक नहीं सुनेंगे।
उस कमीशन की आप बात ही नहीं मानते हैं। आप उस कमीशन को सिर्फ एक सिंबॉलिक रखना चाहते हैं, हम उसके हम उसके पक्षधर नहीं है। आप कमीशन बनाइए, उसको टीथ तो दीजिए, उसको दांत तो दीजिए कि वो कुछ एक्शन ले पाए।
कमाल, कमाल है।
आप उसके पक्षधर नहीं है, आप सिंबल सिंबॉलिकली सिंबॉलिकली ये लिखना चाहते हैं कि भाई आपने आरक्षण दे दिया और अब आप उसके कुछ भी मिसयूज कर सकते हैं। आपने इसमें कोई आरक्षण का प्राविधान नहीं दिया गया है। जिस तरह से आपको आरक्षण सत्ताईस परसेंट ओबीसी को देना था वो आपने पिछले किसी भर्ती में नहीं दिया।